आज इस वीडियो में हम Part 4 को डिस्कस करेंगे, जिसमें हम स्टैंडर्ड क्वेश्चंस जो कि बेस्ड होंगे HCF पर उनको सॉल्व करेंगे। प्रीवियस पार्ट में हमने स्टैंडर्ड क्वेश्चंस को देखा जो कि बेस्ड थे LCM पर। अगर आपने उसको मिस कर दिया है तो यहाँ पर क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं। और जिन व्यूवर्स ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो यहाँ पर क्लिक करके इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि कोई भी नया वीडियो जब हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है समीर गहलोत, thetubeguru में आप सभी का स्वागत है। HCF and LCM से Part 4 standard questions based on HCF। तो एक फिक्स फॉर्मेट में ये क्वेश्चंस हमसे पूछे जाएंगे। तो एक टाइप क्या है HCF पर बेस्ड क्वेश्चंस का, the greatest number that will divide x, y and z leaving the same remainder in each case is given by HCF of x minus y, y minus z, z minus x and so on. तो वो बड़े से बड़ा नंबर जो दी गई वैल्यूज को डिवाइड करे और रिमाइंडर जो है हर एक केस में हमें सेम मिले, तो उस ग्रेटेस्ट नंबर को हम किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं। HCF of x minus y, y minus z, z minus x और आगे भी वैल्यूज दी गई है तो यही प्रोसेस हम फॉलो करेंगे। अब यहाँ पर सिर्फ हमें मैग्नीट्यूड लेना है, ठीक है। मान लीजिए वैल्यूज कुछ इस तरह की हैं 4 3 2, ठीक है। अब यहाँ पर x माइनस वाई जो है क्या हो जाएगा, 4 माइनस 3 क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। Y माइनस z की बात करें तो कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। अब z माइनस एक्स तो 2 माइनस 3, डेट में माइनस वन आना चाहिए, लेकिन हम यहाँ पर क्या लेंगे, सिर्फ मैग्नीट्यूड लेंगे, इस वजह से यहाँ पर हम 1 लेंगे, ठीक है। तो इन वैल्यूज का HCF जो भी होगा वो ग्रेटेस्ट नंबर होगा जिसके लिए हमसे पूछा गया है। तो इस फॉर्मेट पर बेस्ड एक एग्जाम्पल हम डिस्कस कर लेते हैं। What is the greatest number that will divide 99, 123 and 183 leaving the same remainder in each case? Also find the common remainder. तो ग्रेटेस्ट नंबर के लिए पूछा गया है जो डिवाइड करे 99, 123, 183 को और हर एक केस में हमें सेम रिमाइंडर दे, तो उस नंबर को हम किस तरह से फाइंड आउट करेंगे। जो रिक्वायर्ड नंबर होगा वो क्या होगा, HCF of x minus y comma y minus z Z minus x, ठीक है। इन वैल्यूज़ का HCF हमको फाइंड आउट करना है, तो ये वैल्यूज़ हम फाइंड आउट कर लेते हैं। X माइनस वाई क्या हो जाएगा, x यहाँ पर 99 है, y 123 और z जो है 183। तो x minus y that means 99 minus 123, ठीक है। अब जो भी वैल्यू आएगी एक तरह से नेगेटिव वैल्यू आएगी, बट यहाँ पर हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड चाहिए, ठीक है। तो 99 में से हम माइनस करते हैं 123, तो वैल्यू आनी चाहिए माइनस ट्वेंटी फोर, लेकिन हम सिर्फ मैग्नीट्यूड लेंगे, इस वजह से 24 यहाँ पर रखेंगे। Y माइनस जेड क्या हो जाएगा, 123 माइनस 183, तो इसको सोल्व करने पर हमें वैल्यू मिलेगी 60। Z माइनस एक्स क्या हो जाएगा, 183 माइनस 99, तो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी 84। और अब इन तीनों ही वैल्यूज़ का HCF हमको फाइंड आउट करना है, तो फैक्टराइज हम इन वैल्यूज़ का कर लें, ठीक है। तो 24 को मैं लिख सकता हूँ 2 raise to the power 3 into 3, 60 को मैं लिख सकता हूँ 2 raise to the power 2 into 3 into 5, और 84 को मैं लिख सकता हूँ 2 raise to the power 2 into 3 into 7। तो इन वैल्यूज़ का HCF क्या हो जाएगा, भाई फैक्टराइज हमने कर लिया है। अब यहाँ से हम किन फैक्टर्स को लेते हैं जो कॉमन हो और जिनकी पावर जो है मिनिमम हो। तो 2 का, अ, 2 प्राइम नंबर है, इसकी पावर जो है मिनिमम क्या है, 2 है, इस वजह से 2 raise to the power 2। तीनों में 3 की हाईएस्ट पावर जो है एक तरह से 1 है, मिनिमम पावर भी जो है 1 है और कॉमन है, इस वजह से 3 हम यहाँ पर लेंगे। 5 और 7 जो है तीनों ही नंबर्स में कॉमन फैक्टर्स नहीं है, इस वजह से इनको हम नहीं लेंगे। तो HCF क्या हो जाएगा इन तीनों ही वैल्यूज़ के लिए, 4 इंटू 3 डेट मीन्स 12। तो 12 वो बड़े से बड़ा नंबर है जो 99, 123 और 183 को डिवाइड करने पर रिमाइंडर जो है सेम देगा। इसको हम चेक भी कर सकते हैं। 99 को अगर हम 12 से डिवाइड करें तो 8 टाइम डिवाइड होगा और रिमेन जो है, रिमाइंडर जो है वो कितना रह जाएगा, 3 रह जाएगा। 123 को अगर हम 12 से डिवाइड करें तो ये डिवाइड होगा 10 टाइम और रिमाइंडर जो है वो 3 रह जाएगा। इसी तरीके से 183 को हम डिवाइड करें 12 से तो ये डिवाइड होगा 15 टाइम और रिमाइंडर जो है वो क्या रह जाएगा, 3 रह जाएगा। तो देखिए हर एक केस में हमें सेम रिमाइंडर यहाँ पर मिल रहा है। तो इस तरह के फॉर्मेट में क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं एग्जाम में जो HCF पर बेस्ड होंगे। HCF को, उसके कॉन्सेप्ट को हमें यूज़ करना पड़ेगा इस तरह के क्वेश्चंस को सोल्व करने के लिए, इनके आंसर्स को फाइंड आउट करने के लिए। अब नेक्स्ट टाइप देखते हैं, next format, The greatest number which divides the numbers x, y and z leaving remainders a, b and c respectively is given by HCF of x minus a, y minus b, z minus c। तो प्रीवियस जो फॉर्मेट हमने देखा वो लगभग सेम है, बस डिफरेंस कहाँ पर है, उसमें रिमाइंडर हमें सेम मिल रहा था। हर एक वैल्यू को जब डिवाइड किया गया उस ग्रेटेस्ट नंबर से तो रिमाइंडर सेम मिला। इस केस में क्या है, रिमाइंडर जो है अलग-अलग हैं। जो भी वैल्यूज हमें दी गई हैं, जो भी ग्रेटेस्ट नंबर से डिवाइड करना है, डिवाइड करने पर हर एक वैल्यू के साथ में रिमाइंडर जो है हमें अलग मिलेगा। X को डिवाइड किया तो रिमाइंडर A मिला, Y को डिवाइड किया तो रिमाइंडर B मिला और Z को डिवाइड किया तो रिमाइंडर C मिला। तो इस केस में हम ग्रेटेस्ट नंबर को किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं, इस फॉर्मूले को एक तरह से यूज करके HCF हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा x minus a, y minus b, z minus c का, तो हमें वो ग्रेटेस्ट नंबर मिल जाएगा। तो इस टाइप पर बेस्ड एक एग्जांपल हम डिस्कस कर लेते हैं। Find the greatest number which divides 29, 60 and 103 leaving remainders 5, 12 and 7 respectively. तो ग्रेटेस्ट नंबर हमको फाइंड आउट करना है जिससे 29, 60 और 103 को डिवाइड करने पर हमें रिमाइंडर कुछ इस तरह से मिले। भाई 29 को डिवाइड करने पर 5 रिमाइंडर बचे, 60 को डिवाइड करने पर 12 रिमाइंडर बचे और 103 को डिवाइड करने पर 7 रिमाइंडर बचे। तो वो ग्रेटेस्ट नंबर क्या होगा, HCF of 29 minus 5 comma 60 minus 12 comma 103 minus 7। ठीक है, जो भी वैल्यूज आएंगी उनका HCF हम फाइंड आउट करेंगे तो वो जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा उन वैल्यूज के लिए वही ग्रेटेस्ट नंबर होगा। और एक्चुअली में हमें HCF फाइंड आउट करना है किन वैल्यूज का, 29 minus 5 that means 24, 60 minus 12 that means 48 और 103 माइनस 7 that means 96। तो HCF हमें फाइंड आउट करना है 24, 48, 96 का, और जो भी HCF आता है वो ग्रेटेस्ट नंबर होगा। तो HCF फाइंड आउट करने के लिए इन नंबर्स को हम फैक्टराइज फॉर्म में लिख लें। 24 को हम क्या लिख सकते हैं, 2 raise to the power 3 into 3। 48 को हम क्या लिख सकते हैं, 2 raise to the power 4 into 3 और 96 को हम लिख सकते हैं 2 raise to the power 5 into 3। HCF क्या हो जाएगा, 2 के लिए मिनिमम पावर क्या है, 3 है, तो 2 raise to the power 3 into, अब यहाँ पर 3 कॉमन है, ठीक है, मिनिमम पावर जो है 1 है और 3 कॉमन है, इस वजह से 3 भी हम लेंगे, तो 8 इंटू 3 कितना हो जाएगा, 24। तो जिस नंबर के लिए हमसे बोला गया है वो नंबर क्या है, 24 है। और देखिए इसे हम चेक करके भी देख सकते हैं, 29 को डिवाइड करें 24 से तो 1 टाइम डिवाइड होगा, रिमेन क्या रह जाएगा, फाइव रह जाएगा, ठीक है। सिक्सटी को डिवाइड करें ट्वेंटी फोर से टू टाइम डिवाइड होगा, फोर्टी एट आएगा और रिमेन कितना रह जाएगा, ट्वेल्व। वन हंड्रेड थ्री को डिवाइड करें ट्वेंटी फोर से तो फोर टाइम डिवाइड होगा, दैट मीन नाइन्टी सिक्स आएगा और रिमेन कितना रह जाएगा, सेवन। तो ये ग्रेटेस्ट नंबर है जिससे हम इन वैल्यूज़ को डिवाइड करें तो हमें रिमाइंडर्स कुछ इस तरह की वैल्यूज़ मिलेंगी। और अब इन्हीं फॉर्मेट पर बेस कुछ क्वेश्चंस हम डिस्कस कर लेते हैं। Question number one, what will be the greatest number that divides 1356, 1868 and 2764 leaving 12 as remainder in each case। तो यहाँ पर वो ग्रेटेस्ट नंबर हमको फाइंड आउट करना है जिससे 1356, 1868 और 2764 को डिवाइड करने पर रिमाइंडर हमें 12 मिले। तो फर्स्ट जो फॉर्मेट हमने डिस्कस किया, वो जो मेथड था ग्रेटेस्ट नंबर को फाइंड आउट करने का, वो हम यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर रिमाइंडर हमें दिया गया है। रिमाइंडर अगर नहीं दिया गया होता और कहा जाता कि रिमाइंडर सेम मिलेगा तीनों ही केस में, तो हम उस मेथड को अप्लाई कर सकते थे, उस फॉर्मूले को अप्लाई कर सकते थे। बट यहाँ पर रिमाइंडर दिया गया है, इस वजह से उस फॉर्मूले को, उस मेथड को हम अप्लाई नहीं कर सकते। इसका कारण मैं जब इस क्वेश्चन को हम पूरा सोल्व कर लेंगे तब बताऊंगा। तो यहाँ पर ग्रेटेस्ट नंबर हम किस तरह से फाइंड आउट करें, ये जो 12 है रिमाइंडर हर एक केस में बचा है, ठीक है। तो यहाँ पर ए, बी और सी एक ही वैल्यू है जो कि कितनी है, 12 है। तो हमें जो रिक्वायर्ड नंबर पूछा गया है, जो ग्रेटेस्ट नंबर पूछा गया है, वो किस तरह से हम फाइंड आउट कर सकते हैं। HCF हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा 1356 माइनस 12, 1868 माइनस 12 और 2764 माइनस 12 वैल्यूज़ का। तो एक्चुअली में हमें HCF फाइंड आउट करना है। 1356 माइनस 12 कितना हो जाएगा, 1344, 1868 माइनस 12, 1856, 2764 माइनस 12 कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड सेवेंटी, सेवन हंड्रेड फिफ्टी टू। और यहाँ पर HCF फाइंड आउट करने के लिए फैक्टराइजेशन जो प्रोसेस है उसे हम फॉलो नहीं कर सकते क्योंकि काफ़ी लेंथी प्रोसेस हो जाएगा। तो डिवीजन मेथड को हम यहाँ पर यूज़ करेंगे HCF फाइंड आउट करने के लिए इन वैल्यूज़ का। तो डिवाइड हम करेंगे 1856 को डिवाइड हम करेंगे 1344 से, तो ये लगभग डिवाइड होगा वन टाइम 1344। रिमेन क्या रह जाएगा यहाँ पर, 2 1 5, ठीक है, 512। अब ये डिवाइजर हो जाएगा, डिविडेंड क्या होगा 1344। ये लगभग डिवाइड होगा 2 टाइम, वैल्यू यहाँ पर कितनी हो जाएगी 1024। रिमेन क्या रह जाएगा 320। अब ये डिवाइजर हो जाएगा, डिविडेंड क्या होगा 512। ये लगभग डिवाइड होगा 1 टाइम, 320 माइनस करेंगे हम 512 से तो यहाँ पर आ जाएगा 192। अब ये डिवाइजर होगा, डिविडेंड क्या होगा 320। और ये प्रोसेस कब तक चलेगा, जब तक हमें रिमाइंडर जो है जीरो ना मिल जाए। 192 से 320 हम डिवाइड करते हैं तो लगभग डिवाइड होगा 1 टाइम, वैल्यू यहाँ पर क्या आएगी 192, तो सब्ट्रैक्ट हम करेंगे तो वैल्यू हमें मिल जाएगी 128। अब डिविडेंड जो है 192 होगा, डिवाइजर 128, 192 डिवाइड होगा 1 टाइम, 128 हम यहाँ पर लिखेंगे और रिमेन जो है क्या रह जाएगा 64। अब 64 से हमें, अ, डिवाइड करना है, 128 डिवाइड करना है और ये एग्जैक्टली डिवाइड होगा 2 टाइम, 64 इंटू टू कितना हो जाता है 128। तो यहाँ पर जो है रिमाइंडर हमें 0 मिल गया। इस वजह से हम ये कह सकते हैं 1344 और 1856 का HCF जो है वो क्या होगा 64 होगा। बट हमें दो वैल्यूज़ के लिए HCF फाइंड आउट नहीं करना, तीनों ही वैल्यूज़ के लिए HCF फाइंड आउट करना है। तो आगे का प्रोसेस क्या होगा, 2752 को हम डिवाइड करेंगे 64 से, तो देखिए ये लगभग डिवाइड होगा 4 टाइम, वैल्यू यहाँ पर क्या आ जाएगी 256। तो 275 माइनस 256 कितना हो जाएगा 19, 2 यहाँ पर हम लेंगे और 192 एग्जैक्टली डिवाइड होता है 64 से 3 टाइम, ठीक है। तो यहाँ पर रिमाइंडर 0 हो गया। इस वजह से टोटल तीनों ही वैल्यूज़ के लिए हम ये कह सकते हैं फैक्टर जो है वो क्या होगा 64 होगा। और फैक्टर जो है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो है 64 है, इस वजह से रिक्वायर्ड नंबर जो है वो हमें मिल चुका और वो नंबर क्या है 64 है। और अब बात करते हैं फर्स्ट फॉर्मेट की, उसमें जो मेथड था उससे हमने इस क्वेश्चन को सोल्व क्यों नहीं किया। देखिए आप उससे रिक्वायर्ड नंबर जो है वो किस तरह से फाइंड आउट करते हैं, HCF of magnitude of x minus y, ठीक है, y माइनस जेड और z माइनस एक्स, इससे आप HCF फाइंड आउट करते हैं इस तरीके से, ठीक है। मैग्नीट्यूड आपको लेना होता तो आप इनको अगर सोल्व करते और सोल्व करने के बाद में उन वैल्यूज का HCF जो है वो आपको मिलता 128। आप सोल्व करके पूरा देखिएगा, आपको HCF मिलेगा 128 और 128 वो ग्रेटेस्ट नंबर है जिनसे जिससे हम 1356, 1868, 2764 को डिवाइड करें तो हमें सेम रिमाइंडर मिलेगा और वो रिमाइंडर क्या होगा, 76। ठीक है, तो उस केस में उस मेथड को हम तभी यूज करेंगे जब हमें रिमाइंडर ना दिया गया हो, सिर्फ ये बोला गया हो कि सेम रिमाइंडर मिले तो ग्रेटेस्ट नंबर क्या होगा। उस केस में हमें इस मेथड को फॉलो करना है। अगर रिमाइंडर दिया गया है तो आप उसे जो सेकंड फॉर्मेट हमने देखा उसी तरीके से उसी मेथड को यूज करके सॉल्व करें। तो इस क्वेश्चन के लिए राइट ऑप्शन कौन सा होगा, ऑप्शन फर्स्ट 64। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 2। Find the greatest number that divides 130, 305 and 245 leaving remainders 6, 9 and 17 respectively. तो क्वेश्चन को देखकर ही आप समझ गए होंगे सेकंड फॉर्मेट पर बेस्ड क्वेश्चन है। ग्रेटेस्ट नंबर हमको फाइंड आउट करना है जिससे हम 130, 305, 245 को डिवाइड करें तो हमें, अ, 6, 9 और 17 रिमाइंडर्स मिले रेस्पेक्टिवली। ठीक है, तो वो ग्रेटेस्ट नंबर क्या होगा, ऑप्शंस के लिए हमें दिए गए हैं first 4, second 5, third 14, fourth 24, fifth none of the above. तो सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। रिक्वायर्ड नंबर जो है वो क्या हो जाएगा, HCF of x minus a, y minus b, z minus c। तो यहाँ पर x क्या है, y क्या है, z क्या है। X है 130, y है 305, z है 245 और a क्या है 6, b है 9 और c है 17। तो हमें HCF फाइंड आउट करना है 130 माइनस 6, 305 माइनस 9, 245 माइनस 17 का। That means HCF of 124, 296, 228। तो HCF फाइंड आउट करने के लिए डिवीजन मेथड हम यहाँ पर यूज करेंगे। 296 को डिवाइड हम करेंगे 124 से, तो ये लगभग डिवाइड होगा, 2 टाइम वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी 248। तो रिमेन यहाँ पर रह जाएगा 48। अब 48 डिवाइजर होगा 124 डिविडेंड, 124 डिवाइड होगा 48 से, लगभग 2 टाइम वैल्यू यहाँ पर होगी 96 बाई 48 इंटू 2 कितना हो जाता है 96। रिमेन क्या रह जाएगा 28। अब डिविडेंड 48 होगा और डिवाइजर 28, 28 लगभग वन टाइम डिवाइड होगा, 28 यहाँ पर आएगा तो 20 रिमेन रह जाएगा। अब 20 डिवाइजर होगा, 28 डिविडेंड, वन टाइम ये डिवाइड होगा, 20 यहाँ पर आएगा, 8 रिमेन रह जाएगा। अब 20 को डिवाइड करना है 8 से, 2 टाइम डिवाइड होगा, 16 यहाँ पर आएगा और 4 रिमेन रह जाएगा। अब 8 को डिवाइड करना है 4 से, 4 से 8 जो है एग्जैक्टली डिवाइड होता है 2 टाइम, तो यहाँ पर रिमाइंडर जो है कुछ नहीं बचेगा। तो हम ये कह सकते हैं 124 और 296 के लिए HCF जो होगा वो क्या होगा, 4। और अब आगे क्या करना है, 228 को हमें डिवाइड करना है 4 से ताकि HCF हमें इन तीनों ही वैल्यूज़ के लिए मिल सके। अब यहाँ पर आप देखिए 28 जो है एग्जैक्टली डिविजिबल है 4 से, 28 जो है एग्जैक्टली डिविजिबल है 4 से, इस वजह से ये जो वैल्यू है 4 से एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगी। अब एग्जैक्टली डिवाइड हो जाएगी तो हम ये कह सकते हैं इन तीनों ही वैल्यूज़ के लिए HCF जो होगा वो 4 ही होगा और रिक्वायर्ड नंबर जो चाहिए हमें इस क्वेश्चन के लिए वो भी 4 ही होगा। तो कौन सा ऑप्शन राइट होगा यहाँ पर, ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है, 4। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, बस फॉर्मेट आपको पहचानना है किस फॉर्मेट में क्वेश्चन दिया गया है और उसके लिए मेथड आप क्या यूज़ करेंगे ये आपको पता होना चाहिए। इजीली आप इस तरह के क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हैं, इनका आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट करें ताकि मुझे पता लग सके आपको ये वीडियो कितना पसंद आया। जिन व्यूवर्स ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो यहाँ पर क्लिक करके इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी नया वीडियो जब हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिल जाए, आप उस वीडियो को मिस ना करें।